अब बड़ा ध्यान से देखिए इसको आपने जरूर कहीं देखा होगा ये विचारा रख्षा करता है एक सिपाही की तरह से एक सैनिक की तरह से आपकी खेत की रख्षा करता है बाड में खड़ा हो करके घर में बहुत सुंदर आदी आपने लोन बनाया है या आपके पास छो कहीं उस गार्डन के किनारे पर खड़ा हो करके आपकी जो बगीची है आपका जो गार्डन है उसकी यहां शोभा बढ़ा रहा होता है और जिनके पास ज्यादा जगह नहीं है तो एक दो गंबले में भी इसको लगा देते हैं तो ये हरा भरा पारो मेहना वो आपकी घर की स सुगमता से लगा सकते हैं यदि इसको आप सिर्फ इसके टहनी को तोड़ करके यदि आप लगा भी देंगे तब भी यह लग जाता है किसी भी रितु में किसी भी जगह पर यह आराम से लग जाने वाला पाउदा है इस थानिये नाम में हम लोग इसको नाग दौन बोलते ह हैं इसलिए क्रिपया आप इसको बड़ा ध्यान से देखें क्योंकि बहुत सारे भाई बहन माताय बहने मुझे कहती है कि जड़िपूटियों को आप थोड़ा-सा हम ध्यान से देख पाएं यह आप ध्यान से देखिए यह जो पाउधा बहुत गहरा हरे रंग इसके पत्त ह हैं इसकी टहनी बड़ी कोमल है और इसको तोड़ने के बाद में इसमें से निकलता है दूद इसको बोलते हैं नागदोन तो नागदोन के जो हमने प्रयोग किये हैं उन प्रयोगों से आज हम आपको अवगत करना चाहते हैं जब हम आज चिकत्सा कारी करते हैं तो बहुत तर तो बहुत सारी रोगों से पहले पीडित थे कहीं से कोई उषदी उनको मिल गई उसका उन्होंने सेवन किया और वो ठीक हो गए हमारे चिकत्साले में ये कुछ वर्ष पूर्व की घड़ना है उनी में सही तो आकर के कहने लगे कि हमारे घर में बहुत भयानक पवासिर की शि हैं सुबहा एक दो काली मिर्च मिला कर में उसको चवा करके खाना उपर से पानी पीना तीन पत्ते और दो या तीन काली मिर्च तो उन्होंने का हमने कुछ दिन लगातास सेवन किया उनने तीन दिन के लिए कहा था, चार-पांस दिन में ही हम पूरी तरह से ठीक हो गए, जब मेरे को ये जानकारी मिली, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने कहा कि आप ये बताईए कि वो जड़ी क्या है, उन्होंने कहा अच्छा, ये होती तो सब जगह है, जरा मैं देख लूँ, आश सरवत्र, खेतों में, बाडों में, खेती की रक्षा के लिए, घर में, कहीं पर भी लोन में, इसको लगाते हैं लोग, मैंने का ये है तो सब जगह होता है, बोले जी ये सब जगह होता तो है, पर हमें उन्होंने बताया था, ये सबसे पहला हमारी जानकारी थी, नागदोन के संदर्व में ये वर्षो पुरानी बात है तो फिर हमने इसका कुछ प्रयोग जो अपने नज्दि क्योंकि मैं इसको बिल्कुल पॉईजन वाला पहुदा मानता था उससे पहले क्योंकि मुझे एक कुछ बिचित्रसा कैक्टस की सी प्रजाती लगती थी फिर हम की सेवन के लिए बोलते हैं जब छोटा पत्ता होता है तो थोड़े बीच के हो तो दो पत्ते का सेवन कर सकते हैं और बिल्कुल छोटे पत्ते हो तो तीन पत्ते का सेवन कर सकते हैं तो जिनको बवासिर की सिकायत है उनके लिए बहुत ही लाबकारी गुनकारी पत्ता है त तो एक पत्ति से तीन पत्तियों तक इसकी डोज हमने निर्धारित की आप देख रहे हैं कि काफी बड़ा पत्ता है तो एक ही पत्ता पर्याप्त है काली मिर्च के दाने और इस पत्ते को पीस करके सुभब बिल्कुर खाली पेट तो कितनी भी भ्यानक ब्लिडिंग होती हो प तो काली मिर्च इसमें मिला दें और आप उपर से एक ग्लास पानी पी जाएं आप देखिए आपकी जो ब्लिडिंग है वो तुरंत इसको लेते ही यह रुक जाती है